Welcome to my YouTube channel MSA exams. चलिए दोस्तों, एक अपडेट दे सकते हैं। दैनिक भास्कर पटना 26/10/2022 का रिपोर्ट है। आज का ही रिपोर्ट देख सकते हैं। दिसंबर में आएगी हाई स्कूलों की भर्ती। चलिए देखते हैं पूरा क्या है रिपोर्ट। शिक्षक भर्ती नियमावली को नवंबर में ही मिलेगी मंजूरी। जी हाँ, नियमावली को नवंबर में मंजूरी मिलेगी, उसके बाद दिसंबर में आएगी हाई स्कूलों की भर्ती। सातवें चरण में दो लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली के लिए नियमावली को नवंबर में कैबिनेट की मंजूरी मिल जाएगी। शिक्षा विभाग द्वारा तैयार शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2022 के प्रस्ताव पर शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर की सहमति इस माह के अंत या नवंबर के प्रथम सप्ताह में मिल जाएगी। प्रारंभिक स्कूलों के प्रारंभिक स्कूलों के पहले हाई स्कूलों में शिक्षकों की बहाली होगी। माना जा रहा है कि नवंबर के प्रथम सप्ताह तक कॉमर्स विषय के लिए एसटीईटी के लिए बीएसईबी से आवेदन लेने की आवेदन लेने की शुरुआत होगी। दिसंबर तक कॉमर्स की एसटीईटी रिजल्ट जारी होने की बात कही जा रही है। उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए नवासी हज़ार सात सौ चौंतीस और माध्यमिक स्कूलों के लिए चवालीस हज़ार एक सौ तिरानवे पदों पर बहाली होगी। यानी कक्षा नौ से बारह तक के लिए कुल एक लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस पदों पर बहाली होगी। प्रारंभिक स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक अस्सी हज़ार दो सौ सत्तावन पदों पर बहाली होनी है। माना जा रहा है कि एसटीईटी रिजल्ट आने के बाद दिसंबर अंत या फिर नए साल के प्रारंभ में हाई स्कूलों में शिक्षकों की बहाली के लिए वैकेंसी आएगी। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि दो हज़ार तेईस चौबीस सत्र के प्रारंभ में हाई स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पदों पर बहाली कर ली जाए। प्रत्येक पंचायत में उच्च माध्यमिक विद्यालय की स्थापना होने के बाद अब राज्य में नौ हज़ार तीन सौ साठ माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूल हो गए हैं। चलिए दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।